नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रम अभी मौजूद हूं बूंदी के केशवराय पाटन विधानसभा क्षेत्र के गांव गुड़ला में। और आप मेरे पीछे देख रहे होंगे कि एक बड़ा सा पंडाल लगाया गया है और ये सुबह सुबह का समय है। अभी भी आपको कुछ लोग नजर आ रहे होंगे जो अपनी रजाइयों में दुबके हुए हैं। ये भारत जोड़ो यात्रा का एक रेस्ट हाउस अपन कह सकते हैं। भारत जोड़ो यात्रा में जो यात्री चल रहे हैं उनके सोने के लिए इस तरीके से व्यवस्था की जाती है। सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि चार दिसंबर को भारत जोड़ो यात्रा जो राहुल गांधी के नेतृत्व में चल रही है, उसने राजस्थान में एंटर किया चार दिसंबर शाम को झालावाड़ से होते हुए और धीरे धीरे यात्रा आगे बढ़ रही है। आज नौ दिसंबर है और नौ दिसंबर को आ, इसका इसकी छुट्टी रखी गई है। अगर सीधे शब्दों में कहें तो भारत जोड़ो यात्रा की छुट्टी रखी गई है। और आपको बता दें कि कल कल एक राहुल गांधी ने अपने पूरी जो भारत जोड़ो यात्रा थी उसमें एक नया रिकॉर्ड कायम ये कर लिया है कि कल सारे के सारे जो भारत जोड़ो यात्री हैं वो लगभग एक ही सेशन में तेईस किलोमीटर तक लगातार चले थे। आज 9 दिसंबर को इस पूरी यात्रा का अवकाश रखा गया है। और बताते चले आपको कि कल राहुल गांधी हैं वो सोनिया गांधी से मिलने के लिए सवाई माधोपुर चले गए थे। सोनिया गांधी सवाई माधोपुर अपना जन्मदिन सेलिब्रेट करने के लिए आई थी, तो एक ही सेशन में तेईस किलोमीटर चल के गुडला ये यात्रा पहुंची और यहाँ से आज की छुट्टी करके ये राहुल गांधी सोनिया गांधी से मिलने के लिए चले गए थे। आपको बता दें कि किस तरीके से यहाँ की सारी व्यवस्थाएं होती हैं, किस तरीके से जो हजारों लोग इस भारत जोड़ो यात्रा, जिसे पैदल यात्रा भी कहें, तो इसमें जो लोग चल रहे हैं उनके किस तरीके से रहने की व्यवस्थाएं होती हैं, कैसे उनके लिए खाने की व्यवस्थाएं होती हैं और इतने सारे लोगों को कैसे व्यवस्थित करके एक सड़क के ऊपर रोज़ लगभग तीस पैंतीस किलोमीटर चलाया जाता है। ये आप सारे आगे के इस वीडियो में देखेंगे। ये वो जगह है जहां पे लोगों के सोने की व्यवस्था की जाती है। अगर मैं साथी से कहूं दूर जूम करके दिखाएं कि बाहर जो ट्रक खड़े हुए नजर आ रहे हैं वहां ट्रकों में रजाई और गद्दे भरे हुए हैं और हजारों लोग यहाँ। ये जो पूरा पंडाल है जिसकी मैं बात करूं तो रात को पूरा भरा हुआ था। जब हम रात को यहाँ पहुंचे तो खचाखच ये पंडाल भरा हुआ था और अब भी धीरे धीरे लोग हैं वो उठ के जा चुके हैं। सुबह उठते ही जब आदमी को अपने जो दैनिक कार्य हैं वो करने होते हैं तो बाहर की तरफ आपको बता दें कि बाहर सड़क की तरफ एक अस्थायी टॉयलेट बनाए गए हैं एक लंबी श्रृंखला में, और वहाँ पे वो लोग फ्रेश हो सकते हैं। इसी की बात करें तो ये जो पंडाल है इसके बराबर में एक दूसरा पंडाल भी लगाया गया है जहाँ पे इसी यात्रा में जो महिलाएं चल रही हैं उनके लिए व्यवस्था की गई है। इसी यात्रा में अलग अलग कई रूप देखने के लिए हमें मिल रहे हैं। और यही बात करें तो आप देखोगे कि एक साइकिल है और जिस पे झंडा लगा हुआ है, Congress का झंडा है, भारत का झंडा है, राहुल गांधी की फोटो लगी हुई है। और ये हैं सत्यम देव मांझी जो बिहार से आए हैं और बिहार से इस यात्रा में साथ चल रहे हैं।
बाहर जिस तरीके से मैंने बताया कि फ्रेश होने के लिए अस्थायी टॉयलेट बनाए गए हैं, उसके साथ ही बड़े बड़े बर्तनों में पानी गर्म किया जा रहा है और जो यात्री हैं उनके नहाने के लिए वहाँ पे पूरे तरीके से व्यवस्था की गई है। उसके साथ ही बात करें तो इसी कैंप के बाहर इसी कैंप के बाहर एक हाँ, मेडिकल कैंप भी लगाया गया है कि अगर कोई बीमारी की कोई अवस्था हो, जो लोग हैं उनमें किसी तरीके की कोई समस्या है तो वो वहाँ से दवाई ले सकें। और इसके अलावा आप अगर बात करें तो बड़े बड़े बर्तनों में दूसरी साइड मेरे सहयोगी से कहूँ वहाँ चल के भी दिखाएं कि यहाँ पे एक हलवाइयों की बड़ी टीम है जो सुबह जल्दी ही लग जाते हैं लोगों के लिए नाश्ता तैयार करने में, और जब तक वो नाश्ता बना के तैयार करते हैं उसके जस्ट बाद समय आ जाता है लंच का, और लंच जैसे ही ख़त्म होता है उसके साथ ही समय आ जाता है डिनर का। मतलब अगर बात करें तो हलवाइयों की जो बड़ी टीम है वो पूरे दिन भर खाना पकाने में जुटी रहती है इन हज़ारों लोगों के लिए। आ, हम यहाँ पहुँच चुके हैं। आज का इस भारत जोड़ो यात्रा का अवकाश रहने वाला है, तो ये किस तरीके से लोग रहते हैं, किस तरीके से इनके कैंप बनाए गए हैं और कैसे कैसे इनका पूरा दिन निकलता है वो आपको दिखाएंगे। और उसके साथ ही यहाँ का जो हर अपडेट होगा, चाहे उसमें आसपास के जो गांव के लोग हैं उनके क्या विचार इस यात्रा के बारे में हैं, या फिर जो यात्रा में लोग चल रहे हैं वो क्या समझते हैं कि इस यात्रा से क्या कोई फ़ायदा होगा, और अन्य जो सवाल हैं आपके दिमाग में आ रहे हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। उन्हीं सभी सवालों का जवाब ढूंढने के लिए हम पहुंचे हैं भारत जोड़ो यात्रा के इस कैंप में। आप अपने सवाल कमेंट में की रखिए ताकि आने वाले समय में यहाँ के लोगों से उन सवालों का जवाब पूछा जा सके। धन्यवाद।